किसान भाईयो आज हम बात करेंगे यूएस एगरी सीड की कपास किसम कोटन 91 की इसकी संपूर्ण जानकरी मैं दूँगा कि इसकी क्या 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 खुबियां है जैसे बुमी कैसी होनी चाहिए अगेती या पच्छेती कब लगाएं सिंचाही कितनी चाहिए कितना वजन परती ह कर बैठ सकता है संपूर्ण जानकरी दूँगा और साथ ही हम बात करेंगे सबसे पहले बुमी की और उसके अंदर उर्वरकों की क्योंके अच्छा उत्पादन लेने के लिए बुमी की बुमी की बुमी की अच्छी तरह गैरी वे डुगाई बुमाई कर लें और दस दिनों बाद आप जब इसके अंदर पानी सिंचाई देने के बाद जब जोताई करें तो पांच ट्रोली गोबर की गली सड़ी पुरानी खाद एक सो पचीस केजी डिये पी दो सो केजी सूपर पचास केजी पोटास वे पचीस केजी जिंक तेतिस परसेंट को नीचे बुमी के अं इसके नैंटी वन यूएस एकरी सीड की इस किसम ने थोड़े से समय के अंदर इक किसानों के अंदर अपनी एक अलगी पैचान बना ली है यह किसम किसानों के अंदर बहुत ज़ादा लोगप्रिय हो चुकी है खास करके उन जमीनों में जहां पर कुछ हलकी वे रेतिली जम किसम आपनी खुभीया किसम अगेती वी तबहुत जया होती है इसके अपने पूरे समय के दोरान छी सिंचाई की जरूरत परती है छे से साथ फीट के जो हाइट है कद है अच्छा है इसका जो टिंडा होता है इसका बोल होता है वो बड़े साइज का होता है 14 से 15 क्वेंटल प्रती एक एकड़ी इसका वजन बैठ जाता है अगर सही तरीके से हम इसकी पूरी साम संभाल करें जिस तरह की हम वीडियो में जानकारिया आपको दे रहे हैं यह मध्यम समय के दोरान ही फल और फूल लेना स्टार्ट करतेती है जिसकी वज़े से जुल्स वे बलाश्ट का सिकार नहीं होती अगर एरिया वाई जी जुल्स वे बलाश्ट आ जाए जादा बारिशों के कारण अगर हुमिडिटी बढ़ जाए तो भी एक किसान को दोका नहीं देती अगर ऐसी सच्वेशन हो बलाश्ट वे जुल्स की तो इसके उपर आप अमारे चैनल के उपर लाश्ट येर की डाली वी वीडियो देख सकते हैं इस साल भी हम डालेंगे आप अच्छे कुछ खादों के मिसरन नीचे देकर जुल्स वे बलाश्ट से बच सकते हैं किसान भाईयों अगर यूएस इकानमे की बात करें तो इसके पत्ते काफी सोफ्ट वे मुलाइम होते हैं जिसकी बज़े से इसकी बढ़वार अच्छी होती है अगर इसके अंदर कंपनी की कंडिशनों के इसाथ से इसमें सैकिंग पेस्ट तेले जेपे का अटेक काफी कम ह होता है और जो फकरल वाईरस है वो भी नामातर आता है लेकिन फिर भी जहां पर कुछ है जो किन् बैल्ट है जिसको सिट्र्स बोलते हैं उस एरिया के अंदर जो है सेकिंग पेस्ट वे लिफ करल कमे की सैक्थ आ ही जाती किसानों को जो cotton के अंदर है बीटी cotton के अंदर खास करके जो मार पड़ती है लाश्ट के अंदर जूल स्वैब लाश्ट से पड़ती है पते एकदम लाल हो जाते हैं फल फुल जो है ड्रोप हो जाते हैं तो इसके उपर लाश्ट येर हमने वीडियो बहुत शानदा डाली थी इस बार भी डालेंगे खादों के कुछ मिस्रन है जो नीचे देखे आप इसका जो है 90% कंट्रोल कर सकते हैं अडवांस स्टेटमेंट करके और करीब करीब किसानवाईयों हम बीटी कोटन की 20 किसमों के उपर जो है संपुर्ण जानकारी आल्रेडी दे चुके हैं 10 टोप 10, 5 टोप 10, 2 टोप 10 और एके करके भी 6 साथ किसमों के उपर आल्रेडी हम वीडियो डाल चुके हैं उन किसमों के उपर भी अगर आप जानकारी लेना चाते हैं जैसे रासी सीड, बाहर, सिरी राम, अंकूर सीड की, यूए सेगरी सीड की और बहुत सारी कंपनियों की जो है हम कावेरी सीड की डाल चुके हैं, तो मिलते किसन भाई हो, नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ, तब तक दीजे जाजे, जैहिंद बंदे मात्रम